संग प्रमुक मोहन भागवत को राम मंदिर तीर्थ शेत्र का संरक्षक बनाई जाने को लेकर धरने पर बैठे महंत पर महंसदास महाराज ने अंशन खत्म कर दिया जॉइंट मेजिस्ट्रेट और स्तियो सदर ने शिकुरवार को गाय का दूद पिला कर महंत पर महंसदास का अंशन समाप्त कराया अंशन खत्म करने के साथ ही महंत पर महंसदास ने अपनी मांग संबंदिक ग्यापन अधिकारियों को सौपी महंत पर महंस दास की मांग है कि किसी डलित को राम मंदिर का मुख्य पुजारी बनाया जाए हो जाएगा और जब राम मंदिर का मुख्य पुजारी दलित समाज का कोई ब्यक्ति हो जाएगा तो मैं समझता हूं कि यह यह बहुत बड़ा यह समाज को जोड़ेने का काम होगा और तब दलित भी जो हमारे अभी कहीं हीन भामना महसूस कर रहे हैं उनके अंदर गर्व होग जब भगवान स्री राम केवट को गले लगा सकते हैं सबरी का जूठा बेर खा सकते हैं तो क्या हम लोग राम लला का मुख्य पुजारी एक दलित को नहीं बना सकते हैं और यह मोदी जी जरूर बनाएंगे इसके साथ ही महंत पर महंसदास महराज दिल्ली चुनाव के लिए बीजेपी को भी जीत का आशिरवाद दिया उन्होंने कहा कि दिल्ली चुनाव में बीजेपी की जीत होगी बड़ी प्रमुक्ता से इस पर विचार किया जा रहा है तो उनके आग्रह पर उनके निवेदन पर हमने आज जो है तो अपने अंसन को समाप्त किया और चोकि मैं जगत गुरू परमहंसाचार उर्फ महंत परमहसदास हमारा जो अस्थान है वहां से ग्यान बैराग भक्ती क सर्वोच धर्माचार की हैसियत से भारती जंता पार्टी को नरेंद्र मोदी की राष्ट भक्ती से प्रभावित हो करके मैं आशिरवाद भी आज इस जियागी के माध्यम से दिया हूं कि दिल्ली का जो चुनाओ है यह आशिरवाद के रूप मोदी जी की जोली में जाएग प्रभावित चुनाओ है सही जगा पहुंचा देंगे और आपकी जो भी बात है वो सुनी जाएगी और हम लोगा उनसे आगरा रहा कि उनके स्वास्त को देखते हुए कि आप अपना जो सत्यागरह उसे समाप्त कर दें और एक पत्रक दे के जो है अपने जितने भी यहां पे आपके सपोर्टरस हैं वो भी क्योंकि चिंतित हो रहे थे इनके स्वास्त को लेके तो इसलिए आप पे एक पत्रक देदें और जो भी आपकी मांगे हैं वो प्रॉपर चैनल से सही माध्यम से सही जगा पर पहुंचा दी जाएंगे आपको बना दी कि महंत परमहंदास ने संग प्रमुक मोहन भागवत को ट्रस्ट का संरक्षक और परमाध्यक्ष बनाय जाने की मांग को लेकर अन्य जल का त्याग कर दिया था उनका कहना था कि जब तक संग प्रमुक को ट्रस्ट का संरक्षक नहीं बनाय जाएगा तब तक वे अंशन पर रहेंगे चंदौली से प्रदीप शर्मा की रिपोर्ट